सर्वे लिया है।
बहुत इंटरेस्टिंग होगा तमिलनाडु का भी ओपिनियन पोल देखना सुमेरा, क्योंकि सभी उनतालीस सीटों पर पहले चरण में वोटिंग होनी है और ये दक्षिण का किला फतेह करना ही तो सबसे बड़ा चैलेंज भी रहा।
जी हाँ, और हम अपने दर्शकों को हमारी जो टैली हम चला रहे हैं वो भी बता देते हैं। आप जो ऊपर टैली देख रहे हैं 102 सीट, पहले चरण में जो 102 सीट जहां पर मतदान हो रहा है उसमें अभी तक जो हमने आपको नतीजा बताया, ओपिनियन पोल जो रुझान दिखा रहा है, ओपिनियन पोल के रुझान दिखा रहे हैं कि एनडीए को 10 सीटें मिल रही हैं और इंडिया के खाते में एक सीट जा रही है। लेकिन अब तमिलनाडु का ओपिनियन पोल हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। तमिलनाडु की सीटों पर क्या हो रहा है, तमिलनाडु में देखिए उनतालीस सीटें, उनतालीस की उनतालीस सीटें पहले चरण में ही वहां पर मतदान होगा, एक ही फेज में मतदान होगा। BJP को दो सीट मिल रही है, पीएमके को एक सीट मिल रही है, एएमएमके को एक सीट मिल रही है, इन, एक सीट इंडिया के पास जा रही है, DMK को अट्ठारह सीटें मिल रही है, congress पार्टी को आठ सीट मिल रही है, लेफ्ट को चार, एमडीएमके को एक, बीसीके को एक सीट मिल रही है और एआईएडीएमके को दो सीट मिल रही है। देखिए, लेकिन तमिलनाडु से टैली कैसे बदलती है, तमिलनाडु से जो हमारी ओवरऑल टैली है 102 सीटों की वो कैसे बदलती है। देखिए, एनडीए को 15 सीटें मिल रही हैं अभी तक के जो 102 सीट पे, यानी तमिलनाडु की तक की जो हमने सीटें अभी तक आपको बताई हैं उसके उसमें BJP को 11 सीट मिल रही है और congress पार्टी को 8 सीट मिल रही है। लेकिन एनडीए और इंडिया गठबंधन में तस्वीर कैसे बदल रही है, देखिए इंडिया गठबंधन को 33 सीटें मिल रही हैं और एनडीए को 15 सीटें ही अभी तक जो हमने आपको उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल और तमिलनाडु की तस्वीर दिखाई है, इन तीन राज्यों में तस्वीर इस तरह से बदलती है। जैसे ही तमिलनाडु के आंकड़े जुड़ते हैं इस टैली में, वैसे ही इंडिया का जो आंकड़ा है वो 33 तक पहुंच जाता है, अन्य के खाते में दो सीट जाती हैं। शिवम, तमिलनाडु में दो सीट मिल रही हैं BJP को, उसको भी लेकर कहा जा रहा है कि बड़ी सफलता है, लेकिन जिस तरह का फोकस रहा है तमिलनाडु पर, दक्षिण भारत पर BJP का, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का खुद, क्या और इससे ज्यादा तस्वीर बदलनी चाहिए थी? उतनी तस्वीर बदलती हुई दिखाई नहीं दे रही है। जैसे ही हम तमिलनाडु का आंकड़ा जोड़ते हैं तस्वीर बदल जाती है इंडिया गठबंधन के लिए।
देखिए, जहां तक तमिलनाडु की बात है और खास तौर पर दक्षिण भारत की बात है, भारतीय जनता पार्टी का एक सर्ज वहां पर बहुत अच्छा होने वाला है। स्पेसिफिकली अगर हम तमिलनाडु जी की बात करें तो वहां पर जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी का कैडर बिल्ड हुआ है, जिस तरीके से काम हुआ है, जिस तरीके से अन्नामलाई जी ने वहां पर जो है जनता के बीच में एक मजबूत पकड़ बनाई है, इसके अलावा आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने जिस तरीके से वहां पर मेहनत करी है, मैं मानता हूं इस बार देश में चौंकाने वाले नतीजे आएंगे। और दक्षिण भारत में जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी सर्ज होगी और जो बार बार पूछा जा रहा था कि कहां से चार सौ पार भारतीय जनता पार्टी लाने वाली है, वहां पर आप देखेंगे कि जो मैं सम्मान करता हूं इस सर्वे का, और मैं मैं ये भी नहीं कहूंगा कि सैंपल साइज या किसी में कोई प्रॉब्लम है, नहीं, बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है। हर किसी की अपनी एक एनालिसिस है। भारतीय जनता पार्टी की एनालिसिस है कि तमिलनाडु में हम डबल डिजिट में इस बार सीट्स लेकर आएंगे और नतीजे चौंकाने वाले होंगे।
400 पार में यानी अहम भूमिका तमिलनाडु और दक्षिण भारत के राज्य निभाने वाले हैं।
बेशक।
प्रतिमा,
बिल्कुल शमुला जी, क्या ये आपको देखकर समझ में आता है? बात करें खासतौर पर दक्षिण की तो ये अभी भी मुश्किल कड़ी नजर आती है, और जो अब तक जो प्रधानमंत्री मोदी जो कड़ी मेहनत करते आ रहे हैं, क्या लग रहा है उसका फल अब दो हज़ार उनतीस में ही मिलेगा?
देखिए, तमिलनाडु में BJP का दो सीटें मिलना भी बड़ी उपलब्धि होगी, लेकिन मुझे अभी थोड़ी डाउट है कि दो सीटें bjp वहाँ पर जीत जाएगी। हो सकता है एनडीए के घटक दल, उनके जो बाकी घटक दल हैं उनमें से कुछ सीटें मिल सकती हैं, पर टीएम जो वहाँ पे डीएमके और congress का जो अलायंस है वो ज़्यादा मजबूत है। इसे इतनी आसानी से नहीं कहा सकता कि वहाँ एनडीए इतनी सीटें पा जाएगी। और bjp के दो सीटें जो बताई गई हैं, हो सकता है जो कच्छदीप का मामला था उसका कुछ असर पड़ जाए, हालांकि वो भी अब ख़त्म हो चुका है। तो बहुत उम्मीद नहीं है कि bjp को वहाँ दो सीटें मिल जाएंगी और एनडीए को पैदा पंद्रह सीटें मिल जाएंगी। वहाँ सारी लड़ाई जो जो गठबंधन है वो डीएमके और उनका है congress का, वही उन्हीं से उम्मीद की जा सकती
जी, और और वही दिख रहा है opinion poll में। लेकिन हम अब अगले राज्य की बात करते हैं।
तैंतीस।
हम अगले राज्य जहां पर पहले चरण में मतदान हो रहा है वो बिहार है, लेकिन पहले चरण में यहां पर सिर्फ चार सीट पर मतदान हो रहा है और इन चार सीट का opinion poll क्या कहता है जान लीजिए।